दोस्तों, क्या एसएससी जीडी के मेडिकल में वेट चेक होता है? हाइट के अनुसार आपका वेट कितना होना चाहिए? अगर आप भी इन्हीं सवालों के जवाब ढूंढ रहे हैं सो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल सही है, क्योंकि इस वीडियो में सारी चीज़ें डिटेल में आपको मैं बताने वाला हूं। सो देखिए, एसएससी जीडी का जब मेडिकल होता है तो वहां पर आपका वेट चेक किया जाता है और आपको जो पॉइंट्स मिलते हैं वेट को लेकर वो दो तरीके से मिलते हैं। फर्स्ट आपको मिलता है अगर आप क्या है, अगर आप है अंडर वेट, ठीक है, अगर आप अंडर वेट हैं तो आपको पॉइंट दिया जाएगा। सेकंड, अगर आप ओवर वेट हैं तो भी आपको यहाँ पर क्या दिया जाएगा, पॉइंट दिया जाएगा। अब अंडर वेट्स के क्या मतलब है, देखिए अंडर से ही समझ में आ रहा है किसी चीज के नीचे, यानी कि आपकी हाइट के अनुसार जितना आपका वजन होना चाहिए, अगर आप उससे डाउन है, फॉर एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूं, अगर आपकी हाइट है पाँच फीट सात इंच, ठीक है, और अगर आपका वेट बताया गया है इकतालीस से पचास के जी, ठीक है, अब आपका वेट किया गया एसएससी जीडी के मेडिकल में और आपका वेट यहां पर निकल कर आता है 40 केजी, मतलब कि जो ये वैल्यू दी गई थी इससे भी आपका जो वजन है वो यहाँ पर डाउन है, इसलिए आप किसकी कैटेगरी में आते हो, अंडरवेट की कैटेगरी के अंदर आते हो। अब फॉर एग्जांपल आपकी जो हाईएस्ट वेट है वो है 50 केजी और आपका जो वेट है वो यहाँ पर मिलता है 52 केजी। सो इस टाइप में आपका जो वजन है वो एक जो प्रिस्क्राइब्ड जो वैल्यू दी गई है उससे ज़्यादा है, इसलिए आप किसकी श्रेणी में आते हो, यहाँ पर ओवरवेट की श्रेणी में। अब यहाँ पर जो अंडरवेट और ओवरवेट आपको दिया जाता है हाइट के अकॉर्डिंग, यहाँ पर प्लस माइनस आपका पाँच केजी तक का, प्लस माइनस फाइव के जी तक का आपका यहाँ पर लेकर चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका यहाँ पर मैं मानता हूँ कि मान लो 40 से 50 किलो है, अब यहाँ पर 5 किलो मतलब कि अगर आप 35 किलो के लगभग हैं तो आपको अंडरवेट के अंदर नहीं माना जाएगा। अगर आप यहाँ पर लगभग लगभग चौवन या पचपन केजी के हैं तो आपको ओवरवेट नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर हो जाते हैं थर्टी केजी के, सो इस केस के अंदर आपको क्या किया जाएगा, ओवरवेट माना जाएगा। और अगर आप यहाँ पर पचास केजी की बजाय यहाँ पर साठ केजी हो जाते हैं तो यहाँ पर आप अंडरवेट हो गए और यहाँ पर आप क्या हो गए, ओवरवेट हो गए, और इस केस में आपको पॉइंट मिलता है। पॉइंट में क्या कैसे आपको मिलता है, पॉइंट के अंदर आपको दो चार चीजें बोलते हैं। वैसे हालांकि पहले जो पॉइंट दिए जाते थे उनके अंदर आपको कहा जाता था कि, कि आप अपना वजन बढ़ा के या घटा के आओ, वो किस लिए होता था, क्योंकि आपको जो री मेडिकल मिलता था, ठीक है, जो री मेडिकल मिलता था वो लगभग लगभग 15 से 20 दिन के बाद मिलता था। लेकिन अब क्या होने लग गया, अब आपका जो री मेडिकल है वो 24 आवर्स के अंदर ही आप देखेंगे कि आपके कुछ जगह पे 24 आवर्स के अंदर भी होने लग गए हैं, ठीक है। इसीलिए अब क्या होगा कि अब आपका यहाँ पर अंडरवेट और ओवरवेट वो है, इसलिए वो वहां पर उसको हाईलाइट करके बोलते हैं कि आप जब ट्रेनिंग के टाइम पर आओ उस समय में आपका अंडरवेट नहीं होना चाहिए और आपका ओवरवेट है ये नहीं होना चाहिए, इसको आप थोड़ा सा ठीक कर लीजिए। अब हाइट के अनुसार आपका वेट कितना होना चाहिए एज ग्रुप के अनुसार, वो चार्ट मैं यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। चार्ट को आप आराम से देखिएगा जिससे आपको सारी चीजें क्लियर हो जाए। तो दोस्तों ये है आपका Height & Weight chart कि आपकी एज के अकॉर्डिंग, आपके हाइट के अकॉर्डिंग आपका वेट कितना होना चाहिए। सो सबसे पहले यहाँ पर हम बात करने वाले हैं मेल एवरेज बॉडी वेट्स के बारे में। सो अगर आपकी हाइट 156 सेंटीमीटर है और आपकी जो एज है वो 18 से 22 है तो 44 से 54 केजी आपका जो है वो वजन होना चाहिए। इसके अलावा 23 से 27 साल के हैं तो 46 से 56, अगर 28 से 32 साल है तो 47 से 58 और 33 से 37 साल है तो 48 से 59 केजी जो वेट है वो यहाँ पर आपका होना चाहिए। अब अगर 158 जो है अगर आपकी हाइट है इन सेंटीमीटर के अंदर, सो इसके अकॉर्डिंग अगर आपकी एज 18 से 22 है तो 45 से 55, 47 से 27, अगर 23 से 27 साल उम्र है 48.5 से 59.5, अगर 28 से 32 है और आगे जो एज है उसके अकॉर्डिंग। सो यहाँ पर 160, 162, 164, 66, 68, 170, 72, 74, 76 और लास्ट में 190 सेंटीमीटर तक आपकी जो हाइट है उसका जो वेट है एज पर एज आपको यहाँ पर दिया गया है। सो आपको अभी करना क्या है, अपनी हाइट यहाँ से चेक करनी है, अपनी एज ग्रुप यहाँ से आपको चेक करना है और उसके अकॉर्डिंग आपको जो आपका वजन है वो यहाँ पर आपको अपना देख लेना है। ठीक है, इतनी चीजें समझ में आ गई हैं। ये बाकी आपको ऐसे नहीं कि तैंतीस सैंतीस क्यों दे रखा है या 32 साल क्यों दे रखा है, आपको सिर्फ अपना एज ग्रुप देखना आप किसके अंदर आए। इसके अलावा plus minus, plus minus five K G तक का जो वजन है वो यहाँ पर एक्सेप्ट जो है वो किया जाता है, यानी कि आपका जो स्वीकार्य जो है वो यहाँ पर किया जाता है। ठीक है, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। यानी कि अगर आपका यहाँ पर चौवन केजी वेट है, अगर फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूं कि चौवन केजी वेट है, हाइट 156 सेंटीमीटर, 18 से 22 एज ग्रुप का, सो प्लस आप यहां पर 5 कर सकते हैं। अब 5 क्या हो गया, तो यहां पर मतलब कि आपका 59 केजी तक वैलिड होगा। अगर सेम मैं बोलता हूं कि 44 की जो किलो जो है वो आपके यहां पर वजन है मिनिमम, इसके अंदर आप माइनस पांच यहां पर कर सकते हैं। अब 5 करने पे आपका कितना हो गया, 39। ठीक है, यानी कि 39 केजी तक का जो वजन है वो यहां पर आपका एक्सेप्ट किया जाएगा। अब आगे बात करते हैं एक बार फीमेल बॉडी वेट के बारे में कि जो फीमेल्स है उनके एवरेज बॉडी वेट कितना होना चाहिए। सो यहां पर हाइट 148 अगर आपकी है सेंटीमीटर में, एज 18 से 22 साल है तो 34.5 से 42.5, 23 से 27 साल है तो 37 से 45, 28 से 32 है तो 38.5 से 47 और आगे आपका जो एज है उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर जो फीमेल्स है उनकी हाइट दी गई है 168 सेंटीमीटर तक और वेट एज पर उनकी जो एज ग्रुप है उनके साथ यहाँ पर दिया गया है। अब सेम चीज आपको क्या करनी है, अपनी हाइट देखनी है कितनी सेंटीमीटर है, आपको अपनी एज देखनी है आप किस ग्रुप के अंदर आ रहे हैं, और यहाँ से आपको अपना जो वेट है वो यहाँ पर आपको अपना क्या कर लेना है, चेक यहाँ पर कर लेना। फॉर एग्जाम्पल आपका भी मान लो 148 सेंटीमीटर में 23 से 27 साल की उम्र में आपका मैक्सिमम वेट यहाँ पर मांगा गया है 45 केजी। अब यहाँ पर प्लस पाँच करने से अगर आपका 50 केजी बन रहा है तो भी आपका यहाँ पर स्वीकार किया जाता है, यानी कि एक्सेप्ट किया जाएगा। और अगर सैंतीस केजी आपका मिनिमम वेट है, माइनस पाँच करने पे अगर आपका बत्तीस केजी वजन यहाँ पर आ रहा है तो भी आपको एक्सेप्ट किया जाएगा, यानी कि ओवरवेट और अंडरवेट जो है उसके अंदर आपका प्लस माइनस पांच है वो यहाँ पर किया जाएगा। अब आपको करना क्या है, करना कुछ नहीं है, इस वीडियो को रोकिए, यहाँ पर स्क्रीनशॉट लीजिए और इसके बाद अपना जो हाइट और वेट है उसको यहाँ पर आप चेक कीजिएगा, ठीक है। सो दोस्तों ये था हाइट एंड वेट का अकॉर्डिंग टू एज चार्ट। आपने चेक कर लिया होगा, आपको पता लग गया होगा कि आपके हाइट के अकॉर्डिंग आपका वजन कितना होना चाहिए। अब आप यहाँ पर प्लस माइनस पांच या छह कर लीजिए, अगर उससे ऊपर आपका जा रहा है तो अपने वेट को मेंटेन कर लीजिएगा और इसके अकॉर्डिंग ही अपने आप को अगर आप अंडर वेट हैं तो उसको थोड़ा बढ़ाइए, ओवर वेट है तो उसको थोड़ा सा घटाइए और बिल्कुल फिट हो जाइए। सो मिलेंगे आपसे एक और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा, नमस्कार।